दोस्तों, अभी मैं जिस farm पे हूँ, यहाँ दो वर्षों से bakri palan का काम हो रहा है और दो वर्ष में ये सेकंड अपडेट आपको मिलने वाला है कि bakri palan में क्या अपडेट यहाँ हुआ है पिछले दो वर्षों में। तो एक तो एक वर्ष पहले मैंने बनाया था, अभी दूसरे वर्ष में मैं यहाँ का अपडेट देने वाला हूँ। तो पहले वर्ष में जो था वो थोड़ा ख़राब स्थिति थी, लेकिन अभी जो आपको अपडेट मिलने वाला है इसको सुन के आप चकित रह जाएंगे और अंदर से जो है आपको मोटिवेशन मिलेगा कि अगर bakri palan में इन जानकारियों के साथ अगर bakri palan करें तो bakri palan आपके लिए एक अच्छा व्यवसाय साबित हो सकता है। और लगभग दो वर्षों में यहाँ से डबल मुनाफा हुआ है। साथ ही कुछ ऐसे टर्मिनोलॉजी आपको यहाँ मिलेंगे सुनने को, देखने को, जिसको अगर आप अपने फार्मिंग मॉडल में इंप्लीमेंट करते हैं तो bakri palan आपके लिए सफलता का व्यवसाय बन सकता है। इनके टोटल मैनेजमेंट से भी बहुत कुछ आप सीख सकते हैं। साथ में इनका जो बकरियों को फीड देने का एक तरीका है उसको, इसके बारे में भी विशेष तरीके से इनसे जानने की कोशिश करूंगा। कुल मिला के काफ़ी इन्फॉर्मेटिव जानकारी आप सभी को आगे वीडियो में मिलने वाली है। तो आइए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। सर, हमारे चैनल पे आपका स्वागत है।
आपका भी आशुतोष जी दोबारा यहाँ पे आने के लिए आपको धन्यवाद। दस महीने के बाद आप यहाँ आए हैं, इसके लिए फिर से पुनः धन्यवाद और आपके दर्शकों को भी धन्यवाद।
सर, जो बाद में जो दर्शक हमसे जुड़े हैं उस वीडियो के बाद, तो उनके सहूलियत के लिए मेरा पहला सवाल है, आप अपना नाम और यहाँ का कंप्लीट एड्रेस हमारे दर्शकों को बताइए।
सर, मेरा नाम हुआ राजीव कुमार ठाकुर। ये जगह का नाम है पार्क टोला गर्भनेली, डिस्ट्रिक्ट पूर्णिया है। पूर्णिया से बारह किलोमीटर है अररिया रोड में।
पूर्णिया जो शहर है उससे 12 किलोमीटर दूर ये आपका गांव है गढ़बनेली।
जी सर, ये गर्भनेली गांव है जो अररिया रूट के लिए जो फोर लाइन जाते हैं।
अररिया हाईवे जो पूर्णिया से अररिया जाती है उस रोड पे ही है।
जी, उस रोड पे ही है ये।
तो सर, सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे कि जो पहली बार हम आए थे तो थोड़ा उस समय इतना ऐसे इस स्केल पे आपका farm नहीं था जो अभी है, तो कैसे क्या क्या यहाँ इतने दिनों में अपडेट ला हुआ है, क्या क्या तब्दीलियाँ आई है हमारे दर्शकों को बताइए।
सर, जब हम किए थे तो उस समय हम शुरुआत के दौर में थे, ट्रेनिंग तो हम लेके ही आए थे और ट्रेनिंग आने के बाद भी लिए थे, लेकिन हमारे से बकरी सिलेक्शन सही नहीं हो पाया था।
हम्म,
हाट बाज़ार से हमने बकरी लिया था और थोड़ी सी कंजूसी की थी खरीदने में, सस्ते में बकरी खरीदा था, जिसका खमियाजा हमें भुगतना पड़ा। और धीरे धीरे जब वो बकरी हमारे farm पे रही और जो कमियां रही उस बकरी को रिप्लेस करते गए और उसके जगह पे अच्छी बकरियां लाना शुरू किए, जिसका रिजल्ट अच्छा आया और इसलिए हमें जो है बाड़े का विस्तार करना पड़ा।
हम्म। पहली बार जब आए थे तो बीच में भी आपसे बातचीत होती थी, तो पहले मेमने की जो है मोर्टेलिटी ज़्यादा होती थी, अभी बिल्कुल जो है अब वो बंद हो गया है,
जी सर, पहले सेवेंटी परसेंट मेमने हमारे मर गए थे जो फर्स्ट टर्म में आए थे, फिर उसके बाद जो है नाइन्टी परसेंट हमारा बच्चा दस परसेंट गया और इस बार का थर्ड टर्म में जो आया ऊपर वाले की दया से हंड्रेड के हंड्रेड परसेंट सुरक्षित है।
सब सुरक्षित है।
जी बिल्कुल सुरक्षित और स्वस्थ भी है।
अभी बातचीत के क्रम में आपने एक टर्म बताया TMR. सबसे पहले ये TMR क्या है हमारे दर्शकों को बताइए।
जी सर, TMR हम कहते हैं इसको टोटल मिक्स राशन। जैसे आप घर में चावल दाल सब्जी सब मिक्स करके एक साथ ही खाते हैं भोजन में, ऐसा नहीं है कि चावल एक टाइम खाते हैं, दाल एक टाइम खाते हैं और सब्जी एक टाइम खाते हैं, उसी तरह इन्हें भी हम चावल दाल सब्जी एक साथ ही देते हैं, जिसको TMR कहते हैं।
तो आपके पास तो गूगल है आज की डेट में, उसमें भी सर्च कर सकते हैं कि सूखा चारा जो है रूमेंट के लिए बहुत ही लाभदायक है। बिना सूखा चारा का आप bakri palan नहीं कर सकते हैं। आप भी जैसे आपने सुना होगा लौंग पत्ती राजस्थान से कोई मंगाते हैं, कोई जो है ये आपका जो है मसूर का भूसा, दलहनी भूसा ये यूज करते हैं, तो वो सूखा ही राशन है जो कि उसके जो है रूमेंट को करता है। तो हर एरिया में तो ये अवेलेबल नहीं है। और ख़ास करके जो हमारा सीमांचल का क्षेत्र है, जहाँ हम हैं पूर्णिया साइड में, यहाँ पे जो है दलहनी खेती होती ही नहीं है। तो अगर हम इसको दूसरे जगह से मंगाते हैं तो सर इसकी कॉस्टिंग बहुत ज़्यादा बढ़ती है, जो छोटे किसान के लिए संभव नहीं है। तो फिर इनका निचोड़ क्या निकलेगा? तो निचोड़ यही निकला कि सर जो हमारे यहाँ जो है धान और गेहूँ और मकई, इसकी पैदावार अच्छी होती है, तो मकई का कुट्टी कटवाइए आप, गेहूं की कुट्टी हो जाती है आपके यहाँ, धान की, तीनों को आप थोड़ा थोड़ा करके मिक्स कीजिए। जैसे एक रेशियो हम दे देते हैं कि अगर एक गमला में हम लेते हैं, मान लेते हैं एक गमला हमारे पास है क्वांटिटी, तो मैं साइंस ये कहती है दावे के साथ कि आप अगर आपके पास अगर हरा चारा सूखा चारा दोनों अवेलेबल है, तो सूखा चारा अगर ज़्यादा है तो दो मात्रा सूखा चारा की एक मात्रा हरा चारा दीजिए। अगर आपके पास हरा की मात्रा ज़्यादा है तो भी सूखा कम से कम एक भाग उसमें से देना, अगर नहीं देंगे तो आपकी बकरी की जो है ना वो शरीर पे चा, चार्मिंग तो रहेगी बट उसका वेट नहीं बढ़ेगा और हमेशा वो बीमार रहेगी और आप दवाई देते रहेंगे। तो उसके पेट की रूमेंट की गति को बढ़ाने के लिए जो है आपको हर हाल में सूखा चारा देना पड़ेगा। तो हम मॉर्निंग में क्या करते हैं और उन भाइयों के लिए भी कहते हैं जिनका सूखा चारा नहीं खाता हो, जैसे पैराकुट्टी नहीं खाता है, तो एक साधारण सी टेक्निक है, आप पानी में हल्का सा गुड़ 25-30 ग्राम मिलाइए पानी के साथ, और उसी गुड़ में जो है हम जो है उस पानी को जो है उसी सूखा चारे पे थोड़ा सा छिड़काव करते हैं, ना ज़्यादा गीला हो ना ज़्यादा सूखा हो, ताकि उसके कंठ में भी ना लगे। और उसी में हम थोड़ा दाना मिश्रण भी देते हैं, जितना भी हमें देनी है अपने पॉकेट के हिसाब से, एक किलो दो किलो बकरियों के रेशियो के हिसाब से उनको डालते हैं, और फिर उसी में हरा चारा भी मिला देते हैं। और एक बार बना देने से सारा दिन हम देते रहते हैं, जो हमारा शेड्यूल है देने का खाने का। तो एक बार बनाने से आप भी फ्री हो गए कि बार बार आपको हाथ भी गीला नहीं करना पड़ा, निकालना भी नहीं पड़ा, आप बना के तैयार कर दिए, और जो भी घर परिवार के लोग आपको हेल्प करते हैं या स्टाफ है वो उठाएगा और आपके हिसाब से वो क्वांटिटी उसको डाल देगा। तो आप एक बार में फुर्सत में भी हो गए, सुबह सुबह आपने बना दिया। तो उसी के अंदर जो है हम वसा के लिए, फैट के लिए जो है हम सरसों या तीसी की खल्ली जो है सीजन के हिसाब से इस्तेमाल करते हैं, और उसी तरह जो है बाजरा या जौ का इस्तेमाल हम करते हैं, तो सीजन के हिसाब से हम उसको डालते हैं।
ऐसे करके जो आपका जो TMR है ऐसे करके बनता है।
जी बिल्कुल, सबको मिक्स करके एक जगह रख देते हैं और उठा के उसको जो है थोड़ा थोड़ा करके उसको देते रहते हैं खाने के लिए, जो उसका खाने का शेड्यूल है उसके अकॉर्डिंग। तो खाना हम ऐसे भी तीन बार ही देते हैं, एक मॉर्निंग में दे देते हैं, लगभग पाँच छः बजे तक हम खाना दे देते हैं, ताकि हमें तो school जाना पड़ता है, हमें फ्री होना पड़ता है, तो अपने हिसाब से टाइमिंग सेट है। अभी गर्मी के टाइम है, पाँच बजे आए, एक घंटे में खाना वाना दे के चले गए, वो खा पी के अपना मस्त रहती हैं। ग्यारह बजे आके उनको पानी दे देते हैं, पानी में जो है मिनरल वगैरह जो भी है वो मिला के दे देते हैं, वो आराम से पीती हैं और उस समय थोड़ा चारा दे दी और शाम में चार बजे के बाद हम फ्री होते हैं तो एक घंटा में वो लोग अपना पेट भर लेता है।
तो ये टोटल आपका खिलाने का मैनेजमेंट है।
जी बिल्कुल, खिला का तीन टाइम। और बकरी की क्या है वो आपके सामने दिखाई दे रहा है।
अभी सर लगभग कितनी बकरियां आपके farm में है?
मदर goat लगभग हमारे पास पंद्रह के आसपास हैं और बच्चे जो हैं तीस प्लस हैं।
यानी टोटल जो है बड़े छोटे मिला के पैंतालीस है।
हाँ, लगभग पैंतालीस बच्चे।
तो पिछले दो वर्ष में कुछ जानवर यहाँ से सेल हुए हैं?
हाँ, दस बारह जानवर और, और इसमें से खास करके हमने तो दो जो है हमारे farm के ही जो है दो ब्रीडर हमने अच्छे रेट में बेचा है।
तो लगभग कितना का बिका होगा?
एक लाख से ऊपर का ब्रीडर ही पचास हज़ार रुपये देख गया दोनों।
तो लगभग एक लाख रुपए जो है एक साल में, मतलब इन इतने दिनों में एक लाख का आप माल यहाँ से बेच चुके हैं।
जी, लगभग एक लाख का हमने माल बेच चुका है।
टोटल जो आप farm बनाए थे और उसमें कितना खर्च लगा था?
उस समय बकरी परचेज में ज़्यादा, farm में तो हमारा पैसा कम ही लगा था, तीस पैंतीस हज़ार लगा था, लेकिन बकरी हमने बरबरी वगैरह जो लाए थे वो महंगे थे और महंगे हैं भी आज भी, तो इस समय हम वो दो लाख के आसपास हमारा वहाँ पड़ा था।
मतलब टोटल shed और जो जानवर की खरीदगी में आपने खर्च किए वो लगभग दो लाख रुपए खर्च किए थे।
जी बिल्कुल, दो लाख खर्च किए थे और आज भी हमारे पास सारे वो बड़ी बकरियां जितनी भी लाए थे बरबरी सारे सुरक्षित हैं। उसमें से कुछ हमने सेल भी कर दिया, किसान को पसंद आया तो माँ बच्चे के साथ वो ले गए।
तो एक लाख आपका रिटर्न हो गया और तकरीबन दो लाख रुपए के तो आसपास अभी जानवर आपके पास होंगे।
जी नहीं, तीन लाख से ऊपर का जानवर है हमारे पे।
तीन लाख ऊपर से, यानी डबल मुनाफा हम कह सकते हैं।
हाँ, दो साल में।
दो साल में डबल मुनाफा हुआ आपको।
हाँ, अब मुनाफा ज़्यादा आएगा क्योंकि टाइम अब बीत गया, तो अब ये जो है प्रोडक्शन टाइम पे होते रहता है, तो बच्चे अब निकलते थे। स्टार्टिंग में हमें तो वो बच्चे साल भर बड़े करने में लग गए थे।
बिल्कुल। और पहला वर्ष वैसे भी आपका काफ़ी संघर्ष भरा रहा, काफ़ी mortality हुई, तो वो उसमें थोड़ा सा आपको बहुत कुछ सीखने को मिला, लेकिन अब जो है काफ़ी कुछ आपने सीख लिया है और सही तरीके से आपका farm सही direction में चल पड़ा है।
जी सर, धीरे धीरे एक्सपीरियंस होते गया और बीमारियां कम होती गई, रख रखाव अच्छा से होने लगा, तो अब जो है बीमार कम होते हैं तो पैसे भी कम खर्च होते हैं।
बिल्कुल।
और डॉक्टर हमारे यहाँ आते नहीं है क्योंकि हम खुद ही जो है इस तरह से वर्क करते हैं, ट्रेनिंग लिए कि सारी दवाई सारे इंजेक्शन हमारे पास खुद अवेलेबल होता है, टाइम से वैक्सीनेशन होती है, हम खुद करते हैं अपने हाथों से, तो इसलिए डॉक्टर की हमें ज़रूरत नहीं पड़ती है और लगभग मेडिसिन और लगभग बीमारियों का इलाज हमें पता है, सर्जरी छोड़ के।
बिल्कुल। तो दोस्तों ये सब ऐसे करके आपको bakri palan में पहले धीरे धीरे सीखना पड़ता है। आप कहीं से भी कितनी भी ट्रेनिंग ले लें, लेकिन असली जो आपका प्रैक्टिकल होगा यहीं पे होता है, farm में ही होता है।
जी सर, पहली बार जब बकरी हमारी मर रही थी तो हमें सलाइन चढ़ाने में बहुत दिक्कत हो रही थी, लेकिन अब हम बेधड़क से अपने हाथ ही जो है उनको सलाइन भी हम लगा देते हैं।
तो बहुत कुछ जो है बकरियां भी आदमी को सिखा देती है।
जी बिल्कुल, ये चीज़ें बकरी धीरे धीरे आप देखेंगे और बकरी भी आपको पहचानेंगे और आप भी बकरी को पहचानेंगे और धीरे धीरे आप जो है जब प्रैक्टिस के क्षेत्र में आगे जाएंगे तो आप बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं। हाँ, इसमें धैर्य और हिम्मत की ज़रूरत है और हताश होने की ज़रूरत नहीं है। अगर स्टार्टिंग में ही आप हताश हो गए तो आप नहीं कर पाएंगे। ऐसे भी कोई भी धंधा अगर आप करने जा रहे हैं, नौकरी ही सही है, ना जी करेंगे तो आप घर जाएंगे, हाँ जी करेंगे तो चाहे हो या ना हो आपको हाँ करना पड़ेगा बॉस के सामने, तभी आप नौकरी में भी टिक सकते हैं।
और बिजनेस में भी वही चीज़ है, धैर्य के साथ, पेशेंस के साथ अगर आप काम करते हैं तो समय लगता है किसी भी चीज़ को सीखने में। बच्चे को भी बड़े होने में, खड़े होने में सर साल भर लगता है, तभी वो खड़ा हो पाता है।
बिल्कुल।
तो ये तो धंधा ही है और वो भी लाइव स्टॉक का धंधा है, तो इसमें आपको जो है बहुत हिम्मत की ज़रूरत है, पेशेंस की ज़रूरत है। और सबसे बड़ी चीज़ है सर कि माल का सिलेक्शन जो आप खरीदते हैं ना, वो सबसे मस्ट है।
हम्म।
अगर आप हड़बड़ी में किसी के कहने पे बकरी ले लिए या देख लिए तो वो गड़बड़ है। या आप ट्रेनिंग लें, ट्रेनिंग नहीं ले पाते तो आसपास जो बकरी पालक हैं उनके पास थोड़ा समय दें, एक महीना दो महीना जाएं, दस बार बीस बार उनसे मिलें, रिक्वेस्ट करें, उनके रखरखाव को देखें, उनसे बातें लें कि आपके यहाँ जो है और नज़र के सामने आपके गांव में है कि उनके बकरी से कितनी बकरी हुई वो आपको नज़र आएगा। तो वो सब चीज़ें हैं, वहाँ से आप अनुभव लेके ही काम करें, बिना अनुभव का ना करें, नहीं तो आपको नुकसान है।
कैसे सर मैनेज कर पाते हैं? आपका school भी चलता है, साथ में ये भी एक बहुत बड़ा काम है bakri palan, तो दोनों को कैसे मैनेज करते हैं?
सर हो जाता है, school का टाइमिंग अपना है, इनका है, क्योंकि school ऑन होने से पहले हम जो है एक डेढ़ घंटा में सुबह इसको निपट लेते हैं, फिर हमारा टिफ़िन टाइम होता है, बगल में school है, आके उस समय पानी पिला देते हैं और एक बजे के बाद school ऑफ हो जाती है तो हम भी रेस्ट लेते हैं खा पी के। चार बजे के बाद आते हैं, छः सात बजे तक सब निपट जाता है हमारा अपने आप खा पी के। पहले बहुत दिक्कत होता था, लेकिन और अब तो कुछ नहीं, बिल्कुल आसान है, क्योंकि अपने खेत में घास है, आसानी से काटते हैं, चाप कटर है, उससे कटिंग हो जाती है, पाँच मिनट में हो जाता है। जो दो घंटे में हम सानी काटते थे वो पाँच मिनट में मशीन काट के रख देती है।
बिल्कुल।
और जो पहले क्या होता था, अलग अलग टाइम में हम अलग अलग चीज़ देते थे, जो गलत था। ये TMR जब से हमने पकड़ा तो इनका स्वास्थ्य भी अच्छा रहा और हमारा चार बार सानी बनाने का झंझट भी खत्म हो गया। एक ही बार में सब मिक्स करो बना दो, यानी ये समझिए कि चावल दाल सब्जी बनाइए या खिचड़ी बनाइए, तो आपको खुद पता चलेगा खिचड़ी कितना टाइम में बनेगा और चावल दाल सब्जी कितने टाइम में बनेगा।
अभी हम सर जो आपका हरा चारा देखे, काफ़ी बड़े स्केल पे आपने हरा चारा लगाया हुआ है, जितनी बकरियां नहीं उससे कहीं ज़्यादा जो है आप हरा चारा लगाए हुए हैं।
जी सर, नेपियर हमारे पास बहुत ज़्यादा, और हम अभी ये परेशान हो रहे हैं कि हम इस नेपियर का करें क्या, क्योंकि मैं उसको उखाड़ भी नहीं सकता और बकरियों की संख्या तो है ही है, और बकरी में अभी गर्मी के सीज़न से और थोड़ा हमारे पास स्पेस का अभाव है, इसलिए मैं बढ़ा भी नहीं रहा हूँ, और हम ऑलरेडी कार्यरत हैं तो उनको भी हमें देखना है। तो अच्छे पैमाने पे तो नेपियर हमारे पास बहुत ज़्यादा है, और लेकिन हम दे नहीं रहे हैं नेपियर इतना होने के बाद, क्योंकि हमें पता अगर मैं हंड्रेड परसेंट हरा चारा दूंगा तो मेरी ग्रोथ रुक जाएगी, तो इसलिए हमें सूखा चारा हर हाल में बकरियों को देना पड़ता है।
बिल्कुल बिल्कुल। तो दोस्तों अगर किन्हीं को नेपियर चाहिए तो आपसे संपर्क कर सकते हैं।
बिल्कुल मिल जाएगा, उसकी स्टिक भी मिल जाएगी, और अगर आसपास के हैं तो उसको कटा हुआ चारा भी मिल जाएगा और बहुत सस्ते रेट में मिल जाएगा।
जी। अब हम बात करते हैं सर जो शेड आपका है, हम पिछली बार आए थे तो इस तरफ से हम एंट्री लिए थे, अभी आपने farm को बिल्कुल अलग डायरेक्शन में कर दिया, इसके बारे में बताइए।
सर एक्चुअली क्या है कि जो साइंस हमारी कहती है किसी भी farm के लिए, bakri farm के, वो ईस्ट से वेस्ट की तरफ होना चाहिए, पहली चीज़ें। अगर आप ईस्ट से वेस्ट में करते हैं तो आपकी जो है सनलाइट जो है ईस्ट में उठती है और वेस्ट में जाती है, तो वो जब राउंड मारती है तो पूरा बाड़े को जो है ना वो स्वस्थ करके जाती है, क्योंकि धूप पड़ता है तो आपकी नमी को वो ख़त्म कर देती है। पहले मेरा क्या था, ईस्ट में था और वेस्ट में था, बीच में खाली था, तो सुबह के टाइम में शेडो वेस्ट में जाती थी और शाम के टाइम में ईस्ट में चली जाती थी मकान का शेडो, तो वो मेरा गिलापन भी रहता था। और हमारे पड़ोस में एक मकान बन गया काफ़ी ऊंचा, जो आपको नज़र आएगा ही, तो वो दो ढाई मंजिल का, तो वो आधा दूर तो हमारा हमेशा ही वो जो है वो अंधेरा अंधेरा ही रहता। तो मैंने कहा कि चलो सेट, एक तो साइंस भी कहती है ईस्ट और वेस्ट में बनाना चाहिए, तो वो डायरेक्शन भी मिल गया। बट हमें नॉर्थ में बनाना चाहिए था, लेकिन दीवार की वजह से हमें साउथ में बनाना पड़ा। लेकिन इससे ये फ़ायदा हुआ कि हमारा आधा बाड़ा हमेशा सूखा हुआ रहता है।
बिल्कुल। अब जो है सब कुछ मतलब अच्छे तरीके से सब कुछ चल रहा है।
हाँ, ये बाड़ा जो है साइंटिफिक रूप से है और इसमें जो अमोनिया गैस वगैरह नहीं बनती है। एक साइड तो हमारा मजबूरी है, क्योंकि आप अगर टाउन में काम करते हैं तो चारों साइड आपका ओपन होना तो मुश्किल है, क्योंकि पड़ोस में दूसरे के मकान होंगे तो आपको उसी में करना पड़ेगा। तो कोशिश करें कि इससे वेस्ट अगर आपको मिल रहा है तो वो डायरेक्शन अच्छा है, क्योंकि सनलाइट आपके बाड़े में आएगी।
अब मेरा सर एक सवाल है, जो जैसे बहुत सारे लोग जो bakri palan करते हैं और उनको नुकसान का सामना देखना पड़ता है, बहुत सारे लोग जितना farm खुलता है कहा जाता है कि उससे आधा से ज़्यादा farm बंद हो जाता है, सही भी है। तो क्या आपका क्या अनुभव कहता है इन दो वर्षों के आधार पर?
नहीं, ये बात जो आपने कही ये सौ प्रतिशत सही कहा है कि farm खुलते हैं और बंद हो जाते हैं। ये farm खुलना और बंद होना सर उस आदमी पे डिपेंड कर रहा है जो खोल रहा है, क्योंकि या तो उसको जानकारी नहीं है या उसके पास पेशेंस नहीं है। अगर जानकारी भी है तो हो सकता है पूंजी की अभाव हो, अच्छा माल नहीं ले पाए होंगे, सस्ता खरीद के लाए, जैसे मैंने शुरुआत में किया था, दो दो हज़ार बाईस बाईस सौ की बकरियां लाई और वो बकरियां हमारे पास टिकी नहीं। वहीं पे थोड़ा सा पैसा लगाए, तीन हज़ार चार हज़ार की बकरी जब ब्लैक बंगाल की लाई, थोड़ा वेट वाला, तो वो हमें रिजल्ट आज भी दे रहा है।
कहीं ना कहीं जो है सस्ते के चक्कर में लोग नुकसान कर बैठते हैं।
जी, सस्ते के चक्कर में, दूसरा मैनेजमेंट के चक्कर में, और तीसरा जो है ना वो चाहता है कि मैं आज लगाया और कल ले लूँ। वो गाय नहीं है कि सर गाय लाए और दूध दोहे और बेच दिए, ये नहीं। इसमें आपको साल भर, छः महीने, सात महीने, आठ महीने आपको पेशेंस रखना पड़ेगा और वो पेशेंस नहीं रख पाते। एक तो घर वाले की दबाव होती है, कुछ उसकी आर्थिक स्थिति ख़राब होती है, और कुछ लोगों के कहने पे कि आपने ऐसा काम किया और आपको तो कुछ मिल नहीं रहा, उससे हताश होकर वो उसको बंद कर देते हैं। हमारे हिसाब से तो यही है।
तो अगर कोई मान लीजिए bakri palan की शुरुआत करे तो उनको किन किन बातों पे ध्यान दे रखना चाहिए, कैसे उनका मैनेजमेंट होना चाहिए?
सबसे पहली बात उन्हें ये देखना चाहिए कि प्लेस उसकी अपनी है या नहीं है। अगर उनकी अपनी है तो अच्छी बात है, अगर लीज पे ले रहे हैं तो कम से कम पाँच साल का एग्रीमेंट करवा लें, नहीं तो पता चले कि farm खोला और दो महीने के बाद कहा मकान मालिक कि भाई इसको खाली करो क्योंकि इसमें शोरगुल हो रहा है या और भी तरह की परेशानी है, तो उनसे तो सबसे पहली बात तो उसकी अपनी जगह है तो बेस्ट है, नहीं तो पाँच साल का एग्रीमेंट हो और उसके बाद ट्रेनिंग ले ले, नहीं है तो किसी से अनुभव ले अपने आसपास के किसानों से, और अच्छा माल ज़्यादा के बगैर दस के बजाय वो दो से शुरू करे, पहले दो को रखे, तीन को रखे, वो रख पाता है कि नहीं रख पाता है, या वो इरिटेट हो जाता है, क्योंकि बकरियां आप जाएंगे आपके कपड़े भी खाएंगे, आपके चेहरे को भी सूंघेंगे, आपके पीछे पीछे भी जाएंगे, तो उस तरह का आपको जो है थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा, नहीं तो फिर आप नहीं कर पाएंगे।
और साथ ही सर सर कहीं ना कहीं उनको एक साइड इनकम आपको रख, उनको रखना चाहिए, साइड इनकम उनके farm में होना चाहिए, या कहीं से भी वो कुछ एक आय का स्रोत पर, परमानेंट उनके पास होना चाहिए।
जी सर, साल भर आपके पास इनकम नहीं आएगी तो आप घर चलाने के लिए तो पहले आपको अपनी राशन की व्यवस्था करनी पड़ेगी, तब इनकी राशन की सोचनी पड़ेगी।
बिल्कुल।
तो जिनके पास ये नहीं है वो सोचेंगे कि मैं ये कर लूँगा, तो वो घर वाले ताने मारेंगे और वो बेच के ख़त्म कर देंगे। जो लाएंगे दस रुपये का वो बेचेंगे दो रुपये में।
अब बात करते हैं सर, जैसे bakri palan करते हैं तो रोग बीमारी का खतरा बना रहता है, तो उसके लिए क्या आपका मैनेजमेंट क्या रहता है, उस पर कैसे आप शेड्यूल वगैरह के वैक्सीनेशन का क्या शेड्यूल वगैरह आपका रहता है वो बताइए।
देखिए, वैक्सीनेशन तो हम गर्भित माँ को ही लगा देते हैं। सबसे पहले माँ का डिवॉर्मिंग होता है दूसरे महीने और चौथे महीने में। जैसे ही वो गर्भ धारण करती है तो आपको दूसरे महीने में उसकी डिवॉर्मिंग कीजिए फेंटास प्लस टैबलेट से, और फिर चौथे महीने में, तीन महीना ख़त्म हुआ, चौथा शुरू हुआ, शुरू होते ही चौथा खत्म होने से पहले पहले आप डिवॉर्मिंग कर दें, तो इससे क्या होगा कि आपके बच्चे जो आएंगे वो स्वस्थ आएंगे। दूसरी चीज़, चौथे महीने में आपको ई टी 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 का वैक्सीन लगाना है जो छः महीने तक के लिए होता है, तो बच्चे आपके पाँच महीने के लिए सुरक्षित हो गए, उसको टिटनेस नहीं हुआ। ज़्यादातर बच्चे टिटनेस से मर जाते हैं, तो ई टी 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 हो गई। जब बच्चा आपका जन्म लेके आया तो जैसे जन्म के तीन महीने होते हैं तो फिर उनको जो है ई टी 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 हम लोग लगाते हैं। ई टी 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 के जो है चौदह दिन के बाद बूस्टर लगता है इसको। बूस्टर लगाने के सात दिन के बाद, यानी पहला वैक्सीन से दूसरे वैक्सीन की दूरी कम से कम इक्कीस दिन होनी चाहिए, बाईस दिन, तेईस दिन, पच्चीस दिन, उसके ऊपर है। फिर आप जो है उनको अगर उसकी बॉडी ग्रोथ अच्छी है तो आप तब पीपीआर को करें, क्योंकि पीपीआर की जो बीमारी की जो है वो बड़ों को ज़्यादा पकड़ती, खास करके ई टी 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 भी जो है हेल्दी बकरी जिसकी होगी या बच्चे होंगे उन्हीं को ई टी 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 पकड़ेगा, कमज़ोर को ई टी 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 नहीं पकड़ती, क्योंकि एक उनकी जो वायरस है, जो कीटाणु है, उसके पेट के अंदर ही रहते हैं आंत में, तो ज़्यादा खाने के बाद जो है वो आंत से बाहर निकलती है और उसकी आंतरी को ही फाड़ देते हैं वो। तो इसलिए ई टी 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 सबसे पहले लगाते हैं। जो मजबूत बकरी होगी उसी को ई टी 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 होगी, कमज़ोर को कभी नहीं होगी।
बिल्कुल। अब मेरा आखिरी सवाल सर, जैसे अगर कोई bakri palan की शुरुआत करे तो क्या ब्रीड सिलेक्शन पे कैसे उनको ध्यान देना है, क्योंकि ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है।
सर, ब्रीड सिलेक्शन पे ज़रूरत है, क्योंकि आप जिस एरिया में है, जैसे ब्लैक बंगाल की अच्छी बकरी रखें। हाँ, ब्रीडर अगर क्रॉस ब्रीड पे करते हैं तो उसका वेट गेन होता है, जो हमारे यहाँ आपको रिजल्ट निकलेगा कि बड़बड़ी की जो है बकरियां हैं अफ्रीकन बोर से क्रॉस होकर आई है, उसके बच्चे देखिए, और जो ब्लैक बंगाल की है वो जो है बरबरी से क्रॉस हुआ उसके बच्चे देखिए, और कुछ ब्लैक बंगाल सैंपल के तौर पे ब्लैक बंगाल के ही बच्चे हैं, दो भाइयों का अंतर आपको सात महीने का है, और जब देखेंगे तो कहेंगे कि जो पिछला वाला भाई है ना बड़े वाले से ज़्यादा है।
बिल्कुल।
जो हमारे यहाँ अभी मौजूद है वो दोनों ही बच्चे जो सगे भाई हैं, बट जन्म दो बार में हुआ, एक सात महीना पहले एक सात महीना बाद।
अगर आपके कोई अपने होंगे तो उनको क्या सलाह देना चाहेंगे कि अगर बिहार में अगर bakri palan करें तो किस ब्रीड से करें?
सर, ब्लैक बंगाल से ही शुरुआत करें, लेकिन ब्रीडर जो है ब्लैक बंगाल का ना रखें, दूसरे नस्ल का रखें जिसका कि ग्रोथ रेट अच्छा हो और दूध भी अच्छी हो उनकी, ताकि जो बच्चे उनके आएंगे उसका जो है ग्रोथ अच्छा होगा और फीमेल होगी तो उसकी दूध की जो है कैपेसिटी बढ़ेगी।
जो लोग आपको देश के अलग अलग हिस्सों से देख रहे हैं, साथ ही बहुत सारे ऐसे भाई हैं जो विदेशों से भी आपको देख रहे हैं, तो उन सभी को bakri palan से संबंधित एक मैसेज दे दीजिए।
सर, जिस भी एरिया में आप हैं उस एरिया पे ही आप काम कीजिए, उस ब्रीड से काम कीजिए जो आपके एरिया में लगभग 50 किलोमीटर 100 किलोमीटर में बिकती हो और हमेशा बिकती हो, सीजन वाइज नहीं, हमेशा जो बिकती हो आप उस ब्रीड पे काम करें और कोशिश करें कि आप उसको अपग्रेड करें।
बहुत बहुत धन्यवाद सर जानकारी देने के लिए और समय देने के लिए।
जी सर, आपका भी धन्यवाद।
दोस्तों ये थे राजीव सर और सर का अपना पूर्णिया के अंदर school है। school के साथ साथ सर bakri palan का काम कर रहे हैं और काफ़ी अच्छे तरीके से अब सर का farm चल रहा है। पिछले दो वर्ष से bakri palan में है। पहला साल तो बहुत कुछ सीखने समझने में ही निकल गया, लेकिन अब जो है farm सही डायरेक्शन में चल पड़ा है और अच्छे तरीके से अब ये फार्मिंग कर रहे हैं। दोस्तों आशा है ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आई होगी। आप जब अगर फार्मिंग की शुरुआत करें या जो भाई हाल फिलहाल में किए हैं तो वो इन चीज़ों को ध्यान में रखें और इन टर्मिनोलॉजी को अपने फार्मिंग मॉडल में अगर इंप्लीमेंट करते हैं तो कहीं से आपको bakri palan में नुकसान का सामना नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों आशा है ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आई होगी। फिर भी हो सकता है हमारे से कोई प्रश्न पूछने से रह गए, आपके अंदर कोई डाउट है तो आप कमेंट कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में अगर हम किसी किसान के साथ मिलते हैं तो उनसे आपके सवालों को जरूर साझा करेंगे। दोस्तों अगर आप इस वीडियो को फेसबुक या इंस्टा के पेज पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिएगा। अगर यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।